John Salter Junior University of North Dakota के फैकल्टी मेंबर्स थे और सोशियोलॉजी के प्रोफेसर थे।
कब तो लग जाई धक से। बड़े बड़े लोगन के बंगला दो बंगला।
वो दक्षिण के यूनिवर्सिटीज में गेस्ट लेक्चर के लिए जाने वाले थे। मार्च 20, 1988 में वो अपने लड़के जॉन थर्ड के साथ अपनी गाड़ी से रूट 61 पे अपने पहले लेक्चर के लिए निकले और वो मिसिसिपी जा रहे थे। उनके लेक्चर सिविल राइट्स और सेल्फ डिफेंस पे थे। रास्ता तय करते समय उन्हें अचानक लगा कि वो उल्टी दिशा में जा रहे हैं। उन्हें उत्तर जाना था, लेकिन वो दक्षिण की तरफ़ जा रहे थे। ये बात उनकी समझ नहीं आई। खैर, वो वापस अपने रास्ते पे आ गए और देर होने की वजह से उन्होंने गाड़ी रोककर रात वहीं बिताने का फैसला किया। वो दोनों सुबह उठे और अपने रास्ते पे चल दिए। थोड़ी दूर जाने के बाद उन्हें अपनी कार के ऊपर एक सिल्वर कलर की उड़न तश्तरी दिखाई दी, जो कि थोड़ी देर बाद ही आसमान में ऊपर की तरफ़ उड़ गई।
Ao ver um ufo brilhante com um campo de.
तभी उन्हें लगा कि पिछली शाम उन्हें एक से डेढ़ घंटे टाइम का पता नहीं चल रहा था कि वो कैसे बीता। खैर, उन्होंने इस बात पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया और अपने लेक्चर्स खत्म करके अपने शहर लौट गए। कुछ दिनों बाद उन्हें सर में तेज दर्द हुआ और उन्हें अपने उस ट्रिप की चीज़ें याद आने लगी। उन्हें याद आया कि वो सो तो अपनी गाड़ी में रहे थे, लेकिन जब उन्होंने वहाँ अपनी गाड़ी रोकी थी तो उन्हें अपने पिकअप के पीछे वाले हिस्से में कुछ एलियंस दिखाई दिए। वो दोनों गाड़ी से उतरे और उन्हें बड़े ध्यान से देखने लगे। वो एलियंस उनके सामान को उलट पलट कर देख रहे थे। तब जॉन को लगा कि वो शायद छोटे बच्चे हैं, क्योंकि उनकी हाइट चार फुट के लगभग ही थी। कुछ समय तक ये देखने के बाद उन्होंने एक अन्य आकृति को ट्रक के पास खड़े देखा। ये आकृति इंसान की हाइट की थी और एलियंस और इंसान का क्रॉस लग रही थी। अचानक ही वो आकृति उनके पास आई और उन्हें अपने साथ ले जाने लगी। जॉन का कहना है कि उसे कभी भी ये एलियंस खतरनाक नहीं लगे या उन्हें कभी भी नहीं लगा कि वो उन्हें हानि पहुंचाएँगे, सो वो उनके साथ चल दिए। एलियंस ने अपने हाथों से जब जॉन और उसके बेटे को छुआ तो वो हवा में हल्के से तैरने लगे। वो उन्हें रोड के साइड से एक छोटे से टीले के उस पार ले जा रहे थे कि तभी जॉन पत्थर से टकरा गए। जॉन का कहना है कि टकराने की वजह से गिरने की बजाय वो वापस खड़े हो गए, जैसे कि वो हवा में तैर रहे हों। उन्हें उस टीले के पार ले जाया गया जहाँ उनकी यूएफओ खड़ी हुई थी। उन दोनों को एक कमरे में ले जाया गया। उन्हें काफ़ी आरामदायक डेंटल चेयर्स पर बैठाया गया। एलियंस ने उन्हें घेर लिया था और वो किसी भी प्रकार का डर महसूस नहीं कर रहे थे और वो उनसे टेलीपैथी के थ्रू बात भी कर रहे थे। जल्दी ही जॉन की राइट नाक के अंदर उन्होंने एक इम्प्लांट डाला जो कि बिना किसी दर्द के अंदर चला गया। जॉन जो कि एक अच्छे प्रोफेसर थे, वो जल्द ही ये समझ गए कि ये इम्प्लांट उनके पिट्यूटरी ग्लैंड के लिए था।
कुछ टाइम बाद उनके गले में जहां थायराइड होता है वहां एक इंजेक्शन दिया गया और उसके पश्चात उनकी छाती पे जहां थाइमस ग्लैंड होता है वहां भी एक इंजेक्शन लगाया गया। जॉन इस बात से परिचित थे कि ये तीनों ग्लैंड्स इंसान के स्वस्थ रहने में काफी कारगर हैं, सो इसलिए वहां इंजेक्शन्स लगाए गए थे। इसके बाद जॉन के बेटे पर भी कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए गए और उसके बाद उन्हें कार में ले जाकर छोड़ दिया गया, जहां जब सुबह उनकी नींद खुली और वो अपने रास्ते में जा रहे थे कि वही यूएफओ उनके ऊपर से निकला। एक बात और जो जॉन ने बताई कि एलियंस टेलीपैथी से उसे ये कह गए थे कि वो वापस आएंगे। इस घटना के बाद जॉन के बाल और नाखून काफी तेजी से बढ़ने लगे। उनके सर के बाल काफी घने हो गए थे और उन्हें एक अच्छी और गहरी दाढ़ी भी आने लगी थी। उनकी छाती, हाथों और पैरों से भी काफी अच्छी तरह से बाल उगने लगे थे। उनके नाखून भी दो से तीन गुना ज्यादा तेजी से बढ़ रहे थे। उनके शरीर के ऊपर जितने भी चोटों के निशान थे वो अपने आप गायब होने लगे और उनकी त्वचा एकदम साफ हो गई और चमकने लगी। इस घटना से पहले जॉन बहुत ज्यादा स्मोक करते थे और इसके बाद उन्होंने अचानक ही स्मोक करना छोड़ दिया और वो भी बिना किसी साइड इफेक्ट्स के। उनका खून शरीर की सतह की तरफ आ गया था, जिसका अर्थ यह है कि उनका सर्कुलेशन काफी अच्छा हो गया था। उनके पैर का साइज जो इस घटना से पहले तेरह नंबर का था, अब वो धीरे धीरे बढ़ के सत्रह नंबर का हो गया। उनके शरीर में अत्यधिक ऊर्जा रहती है और उनको ज़्यादा नींद नहीं आती। उनकी प्रोटीन्स की इंटेक काफ़ी बढ़ गई है, जिससे उन्हें चिकन और मछली काफ़ी मात्रा में पसंद आने लगी है। उनके लड़के की हाइट भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ी और वो काफ़ी लंबा हो गया, लेकिन बाकी काफ़ी सारे लक्षण उसमें नहीं हैं, जिसका कि जॉन अंदाज़ा लगाते हैं कि ट्रिप के दौरान उन दोनों ने अपने पास हथियार रखे थे। उन्होंने अपनी रिवॉल्वर सीट के नीचे रखी थी, जबकि उनके लड़के ने उसे अपने पास रखा हुआ था। कहीं ऐसा तो नहीं कि एलियंस को यह पता था, इसलिए उन्होंने जॉन के लड़के के साथ ज़्यादा कुछ नहीं किया। जॉन के शरीर पे कट्स और चोटें बहुत जल्दी ठीक हो जाती हैं और उनके चेहरे की झुर्रियां भी पूरी तरह से गायब हो चुकी हैं। जॉन का लड़का अब अपनी पढ़ाई पूरी करके दूसरे शहर में यूनिवर्सिटी में काम करता है। उनके हिसाब से यूएफओ एनकाउंटर्स अक्सर ही काफ़ी खतरनाक बताए जाते हैं, लेकिन उन्हें इस घटना में ये सब देखने को नहीं मिला और एलियंस और एलियंस उन्हें कार तक छोड़ते वक्त काफ़ी दुखी थे। जॉन समझते हैं कि एलियंस भी इंसानों की मदद करना चाहते हैं। उनके द्वारा किए गए सारे एक्सपेरिमेंट्स से उन्हें कोई नुकसान नहीं हुआ, बल्कि फ़ायदा ही हुआ है। जॉन एक इज्जतदार प्रोफेसर हैं और उन्हें कई अवार्ड्स भी मिल चुके हैं। लोगों का कहना है कि इतने अच्छे ओहदे पर होने के बाद जॉन इस घटना के बारे में झूठ नहीं बोल रहे हैं। हालांकि कुछ लोग हैं जो कि जॉन की इस घटना को कल्पना मानते हैं। खैर, इस घटना में कितनी सच्चाई है ये तो जॉन साल्टर जूनियर और उनका बेटा जॉन थर्ड ही बता सकते हैं। धन्यवाद।
कब तो लग जाई धक से धक से। बड़े बड़े लोगन के बंगला दो बंगला। बड़े बड़े।